Hello everyone, welcome to learn with shaifali. तो आज हम करने वाले हैं पावर। हमारा लास्ट कंसेप्ट बच रहा है पावर और commercial यूनिट ऑफ एनर्जी आखिर क्या होता है, ठीक है। क्लास नाइन साइंस का chapter number eleven work and energy का। फिर ये चैप्टर की एक्सप्लेनेशन हमारी फिनिश हो जाएगी, फिर हम करेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, ठीक है। पावर क्या होता है? Rate of doing work is called power. यहाँ पे लिख देती हूँ क्या होता है हमारा rate of doing work is called power, ठीक है। तो ये आपका पावर होता है, रेट ऑफ डूइंग वर्क, कि आप कितने स्पीड से, कितनी पावर के साथ आप काम को कंप्लीट कर रहे हो, कितनी फास्ट काम कर रहे हो। जैसे सपोज मुझे दो जने हैं, ठीक है, दो लोग हैं यहाँ पे, अब उनको कुछ काम करना है या फिर बोल सकते हो आपको रेस लग रही है, ठीक है, दो लोगों की रेस लग रही है, ठीक है। अब सबसे फर्स्ट नंबर पे कौन पहुँचा? मैं बोलती हूँ कि ये फर्स्ट नंबर पे पहुँचा है और ये उसके बाद पहुँचा है, तो इस बंदे की जो पावर होगी वो कम होगी इससे। तो इस ये सबसे फर्स्ट नंबर पे पहुँचा, जब ये भागा तो बहुत पावर के साथ भागा, इसी वजह से ये क्या आया, फर्स्ट आया, ठीक है, ये क्या आया, फर्स्ट आया, और ये सेकंड आया। तो किसकी पावर ज़्यादा हुई? इसकी पावर ज़्यादा हुई, इसने ज़्यादा काम किया और किस रेट से किया, सबसे ज़्यादा रेट से किया होगा, तो उसी को हम पावर बोल रहे हैं, ठीक है। अब पावर का फॉर्मूला बनाते हैं हम, तो देखो पावर, पावर किसके इक्वल होगा, जितना ज़्यादा हम काम कर रहे होंगे और जितने हम टाइम में कर रहे होंगे। तो जितना हमने वर्क डन किया होगा, ठीक है, जितना हमने वर्क डन किया होगा अपॉन जितना हमने टाइम में किया होगा, ठीक है। अगर हमें इन दोनों की ही कैलकुलेट करनी हो पावर, तो इसकी ज़्यादा पावर निकलेगी कि ये फर्स्ट नंबर पर पहुँचा है और इसने ज़्यादा वर्क किया और इसने ज़्यादा जल्दी कम टाइम में इसने किया है, ठीक है, तो इसकी पावर ज़्यादा होगी, ठीक है। अब आप एक चीज़ और देखो, वर्क डन जो होता है वो किसके इक्वल होता है, एनर्जी के इक्वल होता है। उतनी इसने एनर्जी भी लगाई होगी, एनर्जी इतनी लगाई है उसने तभी तो वो इतना काम कर पाया है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला एक और बन जाता है, और लिख करके लिख देती हूँ यहाँ पे कि power is, is equals to energy upon time. ये भी एक फॉर्मूला बन जाता है इसका, ठीक है, इतनी क्लियर हो गई। अब एसआई यूनिट की हम बात कर लेते हैं कि एसआई यूनिट, एसआई यूनिट क्या होती है, किसकी, पावर की, ठीक है। पावर की एसआई यूनिट कैसे निकाल सकते हैं हम, एनर्जी, एनर्जी की एसआई यूनिट क्या होती है, जूल्स होती है, ठीक है। टाइम की क्या होती है, सेकंड्स, ठीक है, सेकंड होती है।
अब ये ऐसा यूनिट इसको हम कैसे बना सकते हैं? अब ये हो जाती है जे अपॉन एस डिवाइड में जे अपॉन एस ठीक है? तो इसकी ऐसा यूनिट होती है वॉल्ट आपने सुना होगा ये इतने वॉल्ट का बल्ब है, ठीक है? तो कोई भी इलेक्ट्रिक चीज़ जो होगी इलेक्ट्रिकल एनर्जी अगर मैं बात करती हूँ तो उसकी एसआई यूनिट हो जाती है वॉल्ट और वॉल्ट का जो सिंबल होता है, इसका जो सिंबल होगा वो क्या होगा? डब्ल्यू ठीक है? इसका सिंबल क्या होगा? डब्ल्यू इतना क्लियर है? अब हम बात कर लेते हैं एवरेज पावर की। हम एवरेज पावर कैसे निकाल सकते हैं? एवरेज पावर एवरेज पावर तो ऐसे ही निकाल सकते हैं ना total work done upon total time taken ठीक है? टोटल मैं यहाँ लिख देती हूँ total work done upon total time taken कि उसने कितना टाइम लिया है, ठीक है? टोटल वर्क डन अब आपको क्या क्या पता चल गया? Power rate of doing work उसे हम पावर कहेंगे। पावर जो होता है, जितना आप वर्क डन करोगे, या आप बोल सकते हो कि एनर्जी जितनी एनर्जी उसकी लगेगी डिवाइड में आ जाएगा आपका टाइम जितना भी उसने टाइम टेकन लिया होगा। ऐसा यूनिट हो जाती है उसकी वॉल्ट और सिंबल हो जाता है डब्ल्यू ठीक है, इतना क्लियर है? Average power total work done upon total time okay इतना क्लियर है। देखो वॉल्ट जो होता है, अगर मैं वॉल्ट की बात करती हूँ तो ये क्या होती है? सबसे स्मॉल यूनिट होती है। सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है किसकी? पावर की। ठीक है? अगर मैं इसकी बिगर यूनिट की अगर मैं बात कर दूँ तो बिगर में कौन कौन आ जाता है? एक तो किलोवाट आ जाएगा। ठीक है? किलोवाट, मेगावाट, ये आ जाएँगे बिगेस्ट यूनिट ऑफ़ पावर में। किसमें आ जाएँगे? बिगर यूनिट ऑफ़ पावर। ठीक है? ये बिगर में आ जाएँगे। ठीक है? किलो का मतलब वही वन थाउज़ेंड। आपको पता है ना ये चीज़, किलो का वन थाउज़ेंड। तो ऐसे करके आप बोल सकते हो। ठीक है? बिगर यूनिट आपको याद रखनी है और सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट आपको याद रखनी है। ठीक है? चलिए, ये हो जाती है हमारी पावर की बात। पावर का कंसेप्ट बहुत छोटा सा था, आपको सिंबल्स वगैरह याद रखना है और पावर क्या होता है वो हमें याद रखना है। अब हम बात कर लेते हैं Commercial यूनिट। अब हम इसकी बात करेंगे Commercial यूनिट ऑफ़ एनर्जी की। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ Commercial यूनिट ऑफ़ एनर्जी। ये क्या होता है? देखिए, Commercial यूनिट, Commercial का मतलब क्या होगा? जो भी एनर्जी हमारे बिजनेसेस वगैरह, इंडस्ट्रीज वगैरह में हमारी यूज़ होती है या फिर हाउस होल्ड में यूज़ होती है हमारे, जैसे मंथ एक महीने का हमारा क्या आता है एनर्जी, जितनी भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी हमारे घर में यूज़ हुई होगी उसको मंथ में एज अ बिल आता है हमारा, ठीक है, तो वो किसमें आता है? यूनिट्स में आता है। इतना तो आपको पता है ना। तो उसी Commercial unit of energy की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। ठीक है, उसी Commercial यूनिट की हम बात करने वाले हैं जो इंडस्ट्रीज वगैरह में हम एनर्जी का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो वो कैसे हम निकाल सकते हैं कि एक यूनिट जो होता है वो किसके इक्वल होगा। ठीक है, एक यूनिट तो हम वैसे बात करते हैं ना, जैसे हमें, हमें पता चलता है कि महीने में इतना बिल है हमारा। ठीक है, तो हमारा फॉर्मूला क्या था पावर का? पावर का हमारा फॉर्मूला था power is is equals to energy upon time, ये हमारा फॉर्मूला था। ठीक है, इस फॉर्मूले को हम याद रखेंगे। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रही हूँ। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रही हूँ तो क्या आ जाएगा आपका, energy is is equals to power into time. क्या आ जाएगा? पावर इंटू टाइम। तो एनर्जी, अगर मैं यूनिट ऑफ एनर्जी निकालती हूँ, यूनिट ऑफ एनर्जी अगर मैं बोलूँ तो पावर की ऐसा ही, की ऐसा यूनिट क्या हो जाएगी? वॉल्ट, और टाइम की क्या हो जाएगी? आर। ठीक है, इतना क्लियर है। तो ये क्या हमारा बन जाता है, ये एनर्जी हमारी क्या बन जाती है, सबसे बिगर यूनिट हम लेते हैं तो किलो वाट आवर, ठीक है, ये हमारी बन जाती है। तो मैं सबसे बिगर यूनिट लूँगी ना, किलो वाट लूँगी, मैं खाली वॉल्ट की लूँगी। ठीक है, ये यूनिट ऑफ एनर्जी, एक यूनिट की यहाँ पे बात हो रही थी। अब यहाँ पे मैंने बड़ी वाली यूनिट ले ली, वन किलो वाट आवर हो गया। तो मतलब इसका मतलब क्या हो जाता है, एक यूनिट में हमारा कितना आ जाता है, हमारा वन किलो वाट आवर। ठीक है, ये एक यूनिट में हमारा निकल जाता है, जो एज अ मंथली हमारा बिल आता है, तो इस अकॉर्डिंग जो है हमारा निकलता है। एक यूनिट का क्या मतलब हो गया, वन किलो वाट आवर। इतना क्लियर है। अब आप देखो, एक यूनिट, ऐसा यूनिट, एक यूनिट मतलब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Commercial unit of energy की। ये हमने क्या निकाली है, Commercial unit of energy निकाली कि एक यूनिट जो होती है वो वन किलो वाट आवर होती है। अब मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ ऐसा यूनिट, ऐसा यूनिट और आपकी जो ये है हमारी one unit Commercial unit of energy, इन दोनों में क्या रिलेशन है, हमें ये इसमें बताना है। देखो, सबसे पहले अगर मैं रिलेशन की अगर मैं बात करूँ तो ऐसा यूनिट और हम इसके रिलेशन की बात करते हैं। देखो, इसका मैं यहाँ लिखती हूँ one kilo watt hour is equals to, kilo का मतलब क्या हो गया, वन थाउजेंड, ठीक है, वॉट लगाऊँगी और आर लगाऊँगी मैं, ठीक है। एक आर, आर को हम कैसे निकाल सकते हैं, अगर मैं एक आर की बात करूँ तो उसमें कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं। सिक्सटी मिनट्स होते हैं तो वन मिनट की अगर मैं बात करती हूँ तो उसमें कितने सेकंड्स होते हैं, सिक्सटी सेकंड्स होते हैं, ठीक है। तो वन आवर में आपका sixty into sixty into sixty अगर मैं कर दूँ तो एक आवर जो हो गया वो कितना हो गया, थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकेंड्स, ठीक है, एक आवर में इतना हो गया। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगी, one thousand watt into three six double zero seconds, ठीक है, इतना क्लियर है। इसको हम इंटू करते हैं तो आपका क्या आ जाएगा, three six one two three four five, one two three four five, five zeros आ गए हमारे, ठीक है। वॉट और सेकेंड हमने इसको क्या करा, इंटू कर दिया। अब मैं इसको ऐसे भी तो लिख सकती हूँ कि थर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव, ऐसे मैं लिख सकती हूँ ना, तो मैं ऐसे लिख देती हूँ। अब वॉट और सेकेंड, वॉट और सेकेंड ये दोनों किसके हो जाते हैं, पावर जूल्स के हो जाते हैं। हमने अभी बात करी, देखो पावर की ऐसा यूनिट क्या होती है, वोल्ट होती है, और सेकंड्स आपका आ जाता है तो जूल्स हम वॉट की जगह क्या लिख सकते हैं, जूल्स भी तो लिख सकते हैं, सेकंड्स आपको गिवन ही है, तो मैं क्या बोलूँगी, जूल्स। इसको हम क्या बोल सकते हैं, जूल्स बोल सकते हैं, ठीक है, ओके, इतना क्लियर हो रहा है आपको। चलिए, और इसको आप कैसे लिख सकते हो, इसको आप पॉइंट में क्यों करके रख सकते हो कि three point six into ten की पावर सिक्स, मैं यहाँ पर पॉइंट लगा दी तो इसकी एक पावर बढ़ जाती है जूल्स, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो आप क्या बोल सकते हो, वन किलो वाट आवर में आपका three point six ten six joules होता है, ठीक है, इतना क्लियर है, ठीक है। आपको सिर्फ इतना ही इसके अंदर याद करना है कि एक यूनिट जो होती है वो कितनी होती है, वन किलो वाट आवर होती है आपकी, ठीक है। अगर ये निकालने को आता है कि relation between SI unit and commercial unit of energy, तो आप ऐसे करके इसे शो कर सकते हो कि कैसे इस और एसआई यूनिट में रिलेशन है, ठीक है, इतना क्लियर है। एनर्जी की एसआई यूनिट की बात कर रही हूँ मैं, और commercial यूनिट ऑफ एनर्जी की मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, ठीक है। तो जूल्स आपको पता चल गया कैसे एक एनर्जी और commercial यूनिट जो है उसमें कैसे रिलेशन है, ठीक है, इतना क्लियर है। छोटा सा कंसेप्ट है, आप थोड़ा थोड़ा सा इसे पढ़ लो, अगर पूछा जाता है तो आप इसे, आपको थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए, बस इतना भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट नहीं है, क्योंकि बहुत ही आसान है, इतना तो आपको ऑलरेडी आपको पता होगा, ठीक है। तो ये, ये चैप्टर की एक्सप्लेनेशन जो है हमारी फिनिश हो गई है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के एक्सप्लेनेशन पे। इसके भी एनसीईआरटी सॉल्यूशंस मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगी, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank, thank you so much for watching. Bye bye.